नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 03 September 2021। आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर, वार के स्वामी दैत्य गुरु को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज शुक्रवार है, भाद्रपद मास कृष्ण पक्ष की आज एकादशी तिथि है, जो प्रातःकाल सात बजकर के चवालीस मिनट तक है और इसके पश्चात द्वादशी है। पुनर्वसु नक्षत्र है शाम चार बजकर के बयालीस मिनट तक और इसके पश्चात पुष्य नक्षत्र है। व्यतिपात योग बालव करण है। चंद्रमा आज मिथुन राशि में प्रातः दस बजकर के बीस मिनट तक और इसके पश्चात कर्क राशि में प्रवेश कर जाएंगे। और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के बत्तीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के बाईस मिनट तक का होगा। वहीं राहुकाल प्रातः साढ़े दस बजे से दोपहर बारह बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहु काल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। आज प्रातःकाल सूर्योदय से लेकर सायंकाल चार बजकर के बयालीस मिनट तक सर्वार्थ सिद्धि योग है। कोई भी कार्य से सर्वार्थ सिद्धि योग में किया जाए, वो कार्य शीघ्र ही सिद्ध होने वाला होता है। प्रिय दर्शकों, दिव्य महाप्रयोग में एक ज्योतिषीय सूत्र आपको बताने वाला हूं। एक ज्योतिषीय सूत्र पर हमारी चर्चा होगी जो कि बेहद विचारणीय है। तो दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। राहु वृषभ राशि में संचरण कर रहे हैं और चंद्रमा मिथुन राशि में। प्रातःकाल दस बजकर के बीस मिनट पर ये चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे और कर्क राशि में प्रवेश कर जाएंगे। सूर्य और मंगल युति बनाकर सिंह राशि में संचरण कर रहे हैं, तो वहीं बुध और शुक्र युति बनाकर कन्या राशि में संचरण कर रहे हैं।
केतु का संचरण वृश्चिक राशि में है, शनिदेव मकर राशि में वक्र अवस्था में संचरण कर रहे हैं और देव गुरु बृहस्पति कुंभ राशि में वक्र अवस्था में संचरण कर रहे हैं। तो गोचर कुंडली की स्थिति को देखें तो आज दस बजकर के बीस मिनट पर गुरु के नक्षत्र पुनर्वसु नक्षत्र में रहते हुए ही चंद्रमा कर्क राशि में प्रवेश करेंगे। गुरु के साथ इनका षडाष्टक योग बन जाएगा और शनि के सामने ये हो जाएंगे, शनि से दृष्टि संबंध इनका बन जाएगा। तो शनि से दृष्टि संबंध बनते ही विष योग का निर्माण होगा। तो गुरु के नक्षत्र में चंद्रमा आज और शुक्रवार का दिन, ये बाकी की ग्रह स्थितियां आपको किस प्रकार से प्रभावित करने वाली हैं, आज क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, वो कौन से कार्य हैं जिन्हें आज अवश्य ही पूरा करना चाहिए और वो कौन से कार्य हैं जिन्हें आज आपको नहीं करना है, किन मामलों में आपको सावधान रहना है, वो कौन से उपाय हैं जिन्हें करके आज इस दिन को आप श्रेष्ठ बना सकते हैं। इन सभी विषयों की चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया है, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। प्रिय दर्शकों, मेरे कार्यक्रमों में आप हमेशा एक सूत्र सुनते हैं, यो यो भावः स्वामी दृष्टो युतो वा। जो भी भाव अपने स्वामी से युत या दृष्ट हो तस्य भावस्य वृद्धि ही, उस भाव की वृद्धि हो जाती है, अर्थात वो भाव बली हो जाता है और उस भाव से संबंधित जितने भी सुख हैं या उस भाव से संबंधित जो चीजें हैं वो जातक को पूर्ण रूप से प्राप्त होता है। ये सूत्र तो आपने सदैव सुना है। अब इस सूत्र को जरा सा और बृहत रूप से समझिए। ज्योतिष शास्त्र कहता है कि जब भी कोई दो भावों का स्वामी सूर्य और चंद्रमा को छोड़ दें तो शनि तक ये पांचों जो ग्रह हैं दो भावों के स्वामी होते हैं। अब ज्योतिष शास्त्र का कथन है कि जब भी कोई ग्रह अपने किसी भाव को देखे, जब भी कोई ग्रह अपने किसी भाव पर दृष्टि डाले और साथ ही साथ किसी शुभ ग्रह की दृष्टि भी उसी भाव पर पड़ जाए। उदाहरण, उदाहरण से आपको भी समझाता हूं, बस सूत्र सुनिए कि जब भी कोई भाव अपने, जब भी कोई ग्रह अपने भाव पर दृष्टि डाले और साथ ही साथ किसी शुभ ग्रह की दृष्टि भी उस भाव पर पड़ जाए तो जो दूसरा भाव है, ये भाव तो अत्यंत मजबूत हो गया, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं कि इस भाव से संबंधित सभी तरह के प्रभाव जातक को प्राप्त होंगे। लेकिन वो जो दूसरे भाव का स्वामी है ग्रह, वो भाव भी पूर्ण रूप से बली हो जाएगा और उस भाव का प्रभाव भी जातक को देखने को मिलेगा। उदाहरण कि मान लिया जाए मंगल दो भावों के स्वामी हैं, दो राशियों के स्वामी हैं, मेष और वृश्चिक। अब जन्म कुंडली के किसी भाव में बैठे मंगल अपनी पूर्ण दृष्टि से अपनी एक राशि मेष या वृश्चिक को देख रहे हैं और मेष या वृश्चिक जिसको मंगल देख रहे हैं, कोई शुभ ग्रह भी इस राशि को देख रहा है, तो जहां भी अगर मेष को देख रहे हैं तो वृश्चिक राशि भी जहां पड़ी होगी वो भाव अत्यंत बली हो जाएगा। उदाहरणार्थ मेष लग्न की अगर कुंडली है और मंगल की दृष्टि लग्न पर पड़ रही यानी मेष राशि पर पड़ रही है और कोई शुभ ग्रह भी लग्न को देख रहा है तो कुंडली का अष्टम भाव भी मत, अत्यंत मजबूत हो जाएगा। इसका मतलब है कि जातक का व्यक्तित्व जहां भव्य होगा वहां उसकी आयु भी लंबी हो जाएगी, केवल एक भाव पर दृष्टि एक शुभ ग्रह के चलते। अब यहां एक और बात समझिए, इस सूत्र में सदैव एक बात याद रखना है जो कि मैं सदैव आप लोगों को बताता रहा हूं, ऐसा नहीं कि नई बात पहली बार बता रहा हूं, कि जब भी हम शनि, मंगल इत्यादि जैसे पापग्रह की दृष्टि की बात करते हैं तो यहां सदैव ध्यान रखना है कि शुभ ग्रह भाव की वृद्धि करते हैं और उस भाव से संबंधित चाहे वो भौतिक सुख हो या रिश्ते नाते के जीवन से संबंधित सुख हो, जो रिश्ता नाता है उसकी वृद्धि, दोनों की वृद्धि करते हैं। लेकिन पापग्रह के मामले में यह तथ्य सिद्ध नहीं होता। पापग्रह भौतिक सुखों को वृद्धि दे देते हैं, परंतु रिश्तों को वो सदैव ही समाप्त करते हैं, चाहे वो उनका ही भाव क्यों न हो। अर्थात इस तथ्य में इस बात का ध्यान रखना है कि अगर किसी तरह की स्थिति बन रही हो कि शनि की दृष्टि पड़ रही है, मान लिया जाए कि दो भावों के स्वामी हैं शनिदेव, अब मान लिया जाए सप्तम भाव में उनकी एक राशि है और शनिदेव की दृष्टि सप्तम भाव पर पड़ रही है, एक शुभ ग्रह की भी दृष्टि पड़ रही है, तो दो बातें होंगी। पहला कि सप्तम भाव मजबूत हो गया, अब सप्तम भाव से संबंधित व्यापार इत्यादि जो सुख है वो सब प्राप्त होगा। साथ ही साथ शनिदेव की जो दूसरी राशि है कुंभ राशि, वो भी मजबूत हो जाएगी जहां पड़ी हुई हो, चाहे वो अष्टम में ही क्यों ना हो, वो भाव मजबूत हो गया। अब यहां पर अगर देखा जाए तो शनिदेव ऐसा नहीं है कि दृष्टि डाल देंगे तो भाव की वृद्धि तो होगी, लेकिन ऐसे जातक का विवाह इत्यादि होना विलंबित होगा, वैवाहिक जीवन में मतभेद होगा। हाँ, इस सूत्र में एक प्लस पॉइंट ये है कि शुभ ग्रह की दृष्टि सप्तम पर पड़ रहा है, फलस्वरूप विवाह टूटेगा नहीं। तो यहां एक बात क्लियर हुआ कि पापग्रह अपने भी भाव पर दृष्टि डालेंगे तो इस भाव से संबंधित जो रिश्ते होंगे उन रिश्तों को लेकर के कोई विशेष लाभ नहीं मिलने वाला है। वो रिश्ते तो वैसे ही मुश्किल में रहेंगे, परंतु उस भाव से संबंधित जो सुख है वो जातक को परिपूर्ण मिलेगा और दूसरा भाव जहां पड़ता होगा वो भाव भी मजबूत होगा और उससे संबंधित भी सुख जातक को पूर्ण रूप से प्राप्त होगा। आशा करता हूं ये सूत्र आप सभी ज्योतिष प्रेमी समझ लिए होंगे। अब चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज तृतीय भाव में है दस बजकर के बीस मिनट तक, और इसके पश्चात आपकी राशि से ये चतुर्थ में होंगे, गुरु के नक्षत्र में है। सो दिन ठीक है आपका। बीते दिनों भी आपका समय ठीक ही चल रहा था। आज की स्थिति अगर देखें तो ये भी ठीक है दिन। कार्यस्थल पर आज आप अपने कार्यों से या कार्यस्थल पर क्यों कहें, मेष राशि के जातक जहां भी रहेंगे अपने कार्यों से, अपने विचार से सबको आज प्रभावित करने वाले हैं। धन के मामले में भी बहुत बढ़िया दिन दिखाई पड़ रहा है और पारिवारिक मामले में भी आज का दिन बहुत बढ़िया है। घर का माहौल बढ़िया होगा। कार्यस्थल पर अगर देखें तो जो भी होगा वो आपके मन के अनुकूल ही होने वाला है। जो आपको चाहिए, जैसा चाहिए वैसा ही होगा। व्यापारियों की भी बात करूं तो व्यापार से संबंधित आज का दिन बहुत बढ़िया है। व्यापार से संबंधित कोई समस्या, कोई परेशानी थी, उसका निपटारा हो जाएगा। व्यापार में आज आपको सहयोग मिलता रहेगा और व्यापारिक स्थिति बहुत मजबूत होगी। जीवन साथी के सहयोग से व्यापार में विशेष लाभ मिलेगा। तो आज मेष राशि के जातक कुछ इस प्रकार से दिन को देखें कि चाहे वो पेशेवर जीवन हो या आपका निजी जीवन हो, हर तरह से दिन को बहुत बढ़िया आप समझिए। बस जीवन साथी के साथ अच्छा व्यवहार रखिएगा और जीवन साथी की सलाह जीवन साथी का लीजिए, राय मशवरा करके चलिए और अच्छा होगा। लव लाइफ में आज मेष राशि के जातकों को थोड़ी परेशानी होने वाली है, उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा। विद्यार्थियों का मन पढ़ाई में खूब लगेगा और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में कहीं कोई दिक्कत नहीं है, बस आप लापरवाही मत करिएगा। अगर दिक्कत होती है तो वो आपके लापरवाही से। मेष राशि के जातक आज कनक धारा स्तोत्र का पाठ या श्रवण करें। लकी अंक आपके लिए आज सात है और लकी कलर आपके लिए आज लाल। निवेश इत्यादि आप अवश्य करिए। वृषभ की बात करें तो चंद्रमा की स्थिति को देखिए। चंद्रमा आपकी राशि से आज द्वितीय भाव में है प्रातः दस बजकर के बीस मिनट तक। इसके पश्चात ये चंद्रमा आपकी राशि से तृतीय भाव में आ जाएंगे। दिन बढ़िया है, परंतु गुरु के नक्षत्र में संचरण कर रहे चंद्रमा मेहनत थोड़ी ज्यादा आपसे कराएंगे।
यानी आज के दिन को अगर आप श्रेष्ठ देखना चाहते हैं तो जितना हो सके प्रयत्न करिए, पुरुषार्थ करिए, तब जाकर के आपको परिणाम मिल पाएगा। बहुत श्रेष्ठ नहीं, परंतु इतना मिल पाएगा जो आपके लिए संतुष्टिजन्य हो। पुरानी समस्याओं को खत्म करने पर आज आपका फोकस होना चाहिए। जो भी पिछले कुछ दिनों से समस्याएं चली आ रही थी उन्हीं को समाप्त करने में लगिए, फायदा मिलेगा। सोचा हुआ काम आज बहुत हद तक पूरा होता तो नहीं दिखाई पड़ रहा, लेकिन जैसा मैंने कहा कि पुराने जितने बचे हुए काम थे उन्हें अगर आप पूरा करना चाहें तो हो सकता है। नई नौकरी या प्रमोशन का ऑफर हाथों हाथ स्वीकार मत करिए। व्यापारियों के लिए देखा जाए तो दिन सामान्य दिखाई पड़ रहा है। जायदाद से संबंधित अगर कोई समस्या है, कोई मसला है, उसका समाधान निकल आएगा। बिना सोचे समझे बोलना आपको मुश्किल में डालेगा और अपनी मन की बात हर किसी से शेयर करना भी आपको मुश्किल में डालेगा। प्रेम संबंध में तनाव की स्थिति दिखाई पड़ रही है। दाम्पत्य जीवन ठीक है और विद्यार्थियों की बात करूं तो बहुत बढ़िया रहने वाला है दिन। जितना हो सके प्रयत्न करिए, आपको सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो वृषभ राशि के जातक अपने स्वास्थ्य का आज पूरी तरह से ख्याल रखें, खान पान पर भी नियंत्रण रखें और आज हनुमान जी के मंदिर में जाकर के तुलसी की माला हनुमान जी को अर्पित करें, इससे लाभ मिलेगा। लकी अंक आपके लिए आठ और लकी कलर आपके लिए आज बैंगनी है। निवेश तभी करिए जब जानकार की राय मिले। मिथुन की बात करें तो चंद्रमा का आपकी राशि पर होना प्रातः दस बजकर के बीस मिनट तक, इसके पश्चात आपकी राशि से ये द्वितीय धनभाव में चले जाएंगे। आज वाणी पर नियंत्रण बेहद आवश्यक है। आज के काम आपको आज ही करने हैं, टालना नहीं है कार्यों को। आलस्य से बचिए और परिस्थितियों को अपने पक्ष में करने के लिए संघर्ष तो करिए, लेकिन अत्याचार चाहे वो खुद के साथ ही क्यों ना हो मत करिए। जो काम आसानी से हो जाता है उसे ही करिए। आज के दिन का लाभ आप उठा सकते हैं धैर्य शांति के साथ काम करते हुए। कार्यस्थल पर पूरी विनम्रता के साथ, सबके साथ सहयोगपूर्ण रवैया रखते हुए आप अगर काम करते हैं तो आपको लाभ मिलेगा। उच्चाधिकारी भी अगर कहीं ना कहीं देखा जाए तो आपसे प्रभावित होंगे। वाणी पर नियंत्रण रखना बहुत जरूरी है। ऐसा नहीं है कि आप जो बोलेंगे वो गलत होगा, परंतु नियंत्रित बोलेंगे तभी लोग आपकी बातों को सुनेंगे। आपके जितने भी जरूरी काम है वो पूर्ण होंगे। व्यापारियों की बात करूं तो कोई नई योजना आपके दिमाग में अगर है तो उस पर काम करिए, धन लाभ होगा, इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं। और घर के मध्य यानी कुटुंब के मध्य अगर कोई परेशानी चल रही है तो इस मामले में बेहद सोच समझ करके निर्णय लेना होगा। मिथुन राशि के प्रेमियों के लिए दिन बढ़िया है, प्रेमी से आज आपको सहयोग मिलेगा। दाम्पत्य जीवन की बात करूं तो दाम्पत्य जीवन हर तरह से ठीक ठाक दिखाई पड़ रहा है। जीवन साथी पग पग पर आपको जीवन साथी का सहयोग मिलेगा, जीवन साथी आपके साथ है। और विद्यार्थियों की बात करूं तो आज का दिन आपके लिए ठीक है, हर मामले में नहीं, कहीं ना कहीं देखा जाए तो आज आपका मन पढ़ाई में थोड़ा कम लगेगा। विशेष करके मेडिकल फील्ड के विद्यार्थियों के लिए आज के दिन को मैं बहुत श्रेष्ठ नहीं कहूंगा। स्वास्थ्य के मामले में पुराना रोग आपको परेशान करेगा, खान पान पर नियंत्रण रखिएगा और आज सात लौंग ले जाकर के किसी देवी मंदिर में अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए आज पांच और लकी कलर सिंदूरी। निवेश जानकार की राय से। कर्क राशि के जातक आगे बढ़ें, दिन आपका बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। बीते कुछ दिनों की अपेक्षा आज की स्थिति काफी, काफी अच्छी है। सकारात्मक विचारधारा बनाकर के आगे बढ़िए। समस्याएं खुद ब खुद दूर होने वाली हैं, सफलता मिलने वाली है। नौकरी, परिवार, व्यापार, हर मामले में दिन श्रेष्ठ होता दिखाई पड़ रहा है। दस बजकर के बीस मिनट के पश्चात चंद्रमा राशि परिवर्तन करके आपके राशि पर आएंगे। गुरु के नक्षत्र में चंद्रमा हर तरह से अच्छी स्थिति ले आएंगे। व्यवसाय भी बढ़िया होगा, रुका हुआ पैसा प्राप्त हो सकता है। आर्थिक लाभ की संभावना है। आर्थिक स्थिति मजबूत दिखाई पड़ रही। किसी भी मामले में ज्यादा जल्दबाजी या उतावलापन मत करिए, यानी धैर्य बेहद आवश्यक है। अपने जीवन साथी को समय दीजिए, उनकी भावनाओं को समझिए तो घर का माहौल बहुत बढ़िया होगा, दाम्पत्य जीवन सुखद होगा। प्रेमियों के लिए दिन बढ़िया है और विद्यार्थियों के लिए देखा जाए तो समय बहुत ही श्रेष्ठ। आलस्य में पड़ करके आज इस दिन को खराब मत करिए। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो पेट से संबंधित परेशानियां, पेट दर्द की शिकायत हो सकती है। खान पान पर नियंत्रण रखिए और आज प्रातःकाल ही कबूतरों को दाना डाल दीजिएगा, अन्न डाल दीजिएगा, इससे फायदा मिलेगा। लकी अंक एक, लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। निवेश आप कर सकते हैं। और सिंह के लिए देखा जाए तो आज दिन बहुत बढ़िया है, परंतु सतर्कता आवश्यक, बेहद सतर्क रहिए। कोई समस्या, कोई परेशानी, कोई उलझन सुलझने वाली है। कार्यस्थल पर भी आज आपका दबदबा रहेगा। अपनी प्रतिभा दिखाने का भरपूर अवसर आपको प्राप्त होगा। छोटी मोटी रुकावटें जरूर आ सकती हैं, लेकिन समस्या कहीं नहीं है। आज के इस दिन का आप पूरा पूरा लाभ उठाइए। आज इस दिन को बेहतर बनाने के लिए जितना हो सके ज्यादा से ज्यादा प्रयत्न करिए। व्यापारियों के लिए भी देखा जाए तो आर्थिक स्थिति बहुत मजबूत दिखाई पड़ रही है। व्यापारिक यात्राएं, व्यापार से संबंधित की जाने वाली यात्राएं आपके लिए बहुत बढ़िया है। किसी भी काम में लापरवाही आज नहीं होनी चाहिए और चाहे वो व्यापारिक यात्रा हो, नौकरी से संबंधित यात्रा हो, आज यात्रा करिए, यात्रा आपकी लाभप्रद है। किसी को उधार मत दीजिए और प्रेम संबंध के लिए दिन बहुत बढ़िया है। जीवन साथी का पूरा सहयोग और प्रेम मिलेगा। जीवन साथी के स्वास्थ्य का ख्याल रखिए। और विद्यार्थियों की बात करूं तो मेहनत से पीछे मत हटिएगा, सफलता आपको मिलेगी। जरूरत पड़ने पर मित्रों से भी आपको सहयोग मिल जाएगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो आज चोट चपेट की घटना आपके साथ घटित हो सकती है, सावधान रहिए। चोट चपेट की सो वाहन चलाते समय सावधानी बेहद आवश्यक है। भगवान विष्णु के मंदिर में जाकर के और आज कुछ द्रव्य आप दान करिए, हो सके तो एक वहां के पुजारी के लिए या कोई आसपास वहां कोई हो, उनके भोजन हेतु कुछ पैसा दीजिए, इससे आपको फायदा मिलेगा। लकी अंक आपके लिए आज नौ है और लकी कलर आपके लिए आज पीला। निवेश आप अवश्य करिए, परंतु जानकार की राय से। कन्या की बात करें तो चंद्रमा का राशि से आपके आज दसम में होना प्रातः दस बजकर के बीस मिनट तक, इसके पश्चात लाभ में आ जाना। लाभ के दृष्टिकोण से दिन को मैं ठीक कहूंगा, परंतु हड़बड़ी में, जल्दबाजी में कोई महत्वपूर्ण फैसला मत लीजिएगा, नुकसान होगा। आज शक से बचिए, किसी पर भी शक नहीं करना, किसी और की बात को सुनकर के, तीसरे की बात को सुनकर के किसी दूसरे पर शक करना, इससे आपको बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। हर मामले में जहां आपको संशय हो, राय मशवरा करिए, आपकी समस्या का सही समाधान मिलेगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए अगर कहूं तो दिन ठीक है, कहीं इंटरव्यू इत्यादि में जाने वाले हैं, जाइए, सफलता मिलेगी। व्यापारियों की बात करूं तो व्यापार के लिए भी दिन बढ़िया है। व्यापार से संबंधित आज का दिन हर प्रकार से ठीक दिखाई पड़ रहा है। लाभ की स्थिति मजबूत दिखाई पड़ रही है। आपका निवेश आपके लिए श्रेष्ठ होगा। योजना व्यापारिक आपके लिए फायदेमंद होगी। कोई समस्या थी वो हल होगी। बाहर के भोजन से आज आपको बचना है। दाम्पत्य जीवन बेहद सुखद, दाम्पत्य जीवन में मधुरता। प्रेम संबंध की बात करूं तो बहुत बढ़िया है दिन। हाँ, किसी पुरानी बात को लेकर के थोड़ी तूतू मैं मैं होगी, बाद में उस समस्या का हल हो जाएगा। और विद्यार्थियों की बात करूं तो आज का दिन बहुत बढ़िया है, बस आलस्य से बचिए। स्वास्थ्य के मामले में अपने खान पान का आपको विशेष रूप से ख्याल रखना होगा। पेट से संबंधित परेशानियां बनी रह सकती हैं, सो बाहर का भोजन, मसालेदार भोजन न करिए। आज अपने जीवन साथी को उपहार स्वरूप कुछ भी दीजिए, चाहे वो वस्त्र हो या कुछ भी उपहार स्वरूप दीजिए। लकी अंक आपके लिए आज तीन और लकी कलर आपके लिए आज कत्थई है। निवेश आप करें। तुला की बात करूं तो आज जो ग्रह स्थिति बनी हुई है उसमें आपको सतर्क रह करके आगे बढ़ना है, चाहे वो आपके बॉस हो, चाहे वो आपके पिता, चाहे वो घर का ही कोई सदस्य हो। आज आपकी सफलता इस बात पर निर्भर कर रही है कि घर से माहौल आप कैसा बना करके चल रहे हैं। कहीं घर का ही माहौल ऐसा ना हो कि आपके लिए मुश्किलें खड़ी हों, घर में ही कलह हो जाए, कलह का वातावरण बन जाए तो फिर पूरा दिन खराब होगा। तो बड़ा सतर्क और सावधान रहें तुला राशि के जातक। सोचे हुए कार्यों को पूर्ण करने के लिए अत्यधिक परिश्रम करनी होगी और इसके बावजूद सफलता, समुचित सफलता नहीं मिलेगी। नौकरी, परिवार, व्यापार, इन सभी मामलों में बेहतर तालमेल बिठा पाना आज आपको मुश्किल लगेगा। कार्यस्थल पर अधिकारियों का संपूर्ण सहयोग प्राप्त नहीं होगा, ऊपर से अतिरिक्त जिम्मेवारी आपको मिल जाएगी जो कि आपके लिए बोझ स्वरूप होगी। व्यापारियों की बात करूं तो व्यापार के लिए दिन ठीक है, पैसों के मामले में जरा सतर्क रहिएगा, लेन देन करना आज बिल्कुल ठीक नहीं है। व्यापारियों को एक सफलता जरूर है और वो सभी लोग जो सरकारी नौकरी से जुड़े हैं और किसी तरह के कानूनी मसले में फंसे हुए हैं, तो चाहे व्यापारी हो या नौकरी पेशा, जो कानूनी मसले में हैं उनको दिशा मिलनी शुरू हो जाएगी, उनके लिए दिन ठीक है। आज कोई गैर कानूनी काम आपके द्वारा नहीं होना चाहिए, इससे बचिए। जीवन साथी से बात विवाद भूल कर भी मत करिए, जीवन साथी पर पूरी तरह से भरोसा करिए, नहीं तो आपको बाद में मानसिक कष्ट होगा। प्रेमियों के लिए दिन सामान्य और विद्यार्थियों के लिए बहुत बढ़िया रहने वाला है। विशेषकर मैनेजमेंट फील्ड के विद्यार्थियों के लिए बेहद सुखद और श्रेष्ठ परिणाम लेकर के आ रहा है दिन। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में चिंता रहेगी, विशेष करके घर में माता पिता बुजुर्ग अगर हैं तो उनके स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। आज प्रातःकाल पक्षियों को दाना डालिए। लकी अंक आपके लिए आज दो, लकी कलर आपके लिए आज हरा है, निवेश आप ना करें। वृश्चिक की बात करें तो चंद्रमा का राशि से आपके आज अष्टम में होना, दस बजकर के बीस मिनट तक, इसके पश्चात भाग्य में आना निसंदेह भाग्य वृद्धि कराने वाला है, आत्मविश्वास में वृद्धि कराने वाला है, लाभ प्रदायक है दिन। पार्ट टाइम जॉब के लिए प्रयत्नशील हैं तो सफलता आपको मिलने वाली है। कार्यस्थल पर है यानी नौकरी पेशा है तो आज का दिन बहुत बढ़िया है। बस जल्दबाजी में कोई काम मत करिए, जल्दबाजी में कोई फैसला मत करिए, अपना व्यवहार संतुलित और सकारात्मक रखिए। व्यापारी वर्ग की बात करूं तो आज का दिन आपके लिए हर प्रकार से बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। व्यापार जहां तक मेरी नजर जा रही है अच्छा ही चल रहा है, व्यापार में कहीं कोई दिक्कत नहीं, विशेषकर धन लाभ के योग बन रहे हैं। आज वृश्चिक राशि के जातक किसी को धन उधार न दें और क्रोध से बचें। दाम्पत्य जीवन में मधुरता बनी रहने वाली है, प्रेम संबंध में मजबूती आएगी। और वृश्चिक राशि के विद्यार्थियों की बात करूं तो मेहनत से कहीं श्रेष्ठ सफलता आपको प्राप्त होने वाली है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो शारीरिक परेशानियां कम होंगी, परंतु आपको लापरवाह नहीं होना होगा, सावधान रहना होगा, खान पान पर भी नियंत्रण रखना होगा। आज किसी जरूरतमंद मजबूर व्यक्ति की मदद करिए, कुछ धन देकर के, वस्त्र इत्यादि देकर के आपको फायदा मिलेगा। लकी अंक पांच, लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। निवेश आप करें। और धनु की बात करें तो दिनचर्या अपनी जरा सुदृढ़ करिए। लापरवाही, झूठ बोलना, गलत कार्य, इन सभी चीजों से आपको बच करके रहना है। गोचर कुंडली में चंद्रमा दस बजकर के बीस मिनट तक राशि से सप्तम में, इसके बाद अष्टम में आ जाएंगे। दिन बढ़िया है, हो सके तो परिवार के साथ समय व्यतीत करिए। आने वाले दिनों में क्या करना है उसकी योजना बनाइए। कार्यस्थल पर ईमानदारी बरतिए, संयम के साथ आगे बढ़ते चले जाइए। दिन अच्छा है, सो काम होगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं। शाम तक अगर कोई परेशानी इत्यादि थी भी तो उससे मुक्ति मिल जाएगी। स्थायी संपत्ति खरीदने वाले हैं तो इस मामले में जल्दबाजी न करें। विशेषकर कोई पैतृक संपत्ति बेचने वाले हैं तो इस मामले में तो बेहद सतर्क और सावधान रहिए। औने पौने दामों में न चला जाए, किसी की बातों में मत आइए, पूरी तरह से विचार करके ही बेचिए। नए व्यापार की शुरुआत करना चाहते हैं तो अभी जरा रुकिए। बिना सोचे समझे बोलना, किसी के ऊपर टीका टिप्पणी करना ठीक नहीं है। जीवन साथी से मदद मिलेगा, जीवन साथी से सहयोग प्राप्त होगा।
प्रेमियों के लिए बढ़िया दिन दिखाई पड़ रहा है, सामान्य नोकझोंक हो लेकिन प्रेम संबंध के लिए दिन बढ़िया। और विद्यार्थियों की बात करूं तो आज ज्यादा से ज्यादा मेहनत करिए, मेहनत के अनुकूल आपको सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो धनुराशि के जातक जरा स्वास्थ्य को लेकर के सावधान रहें, कमर से नीचे के अंगों में परेशानी की संभावना है। और आज माता पिता का आशीर्वाद लेकर के ही घर से बाहर जाइए, हर काम बनेंगे। लकी अंक आपके लिए आज दो और लकी कलर आपके लिए आज लाइट ब्लू है। निवेश भी आप कर सकते हैं। मकर की बात करें तो चंद्रमा का राशि से आपके षष्ठ में होना, दस बजकर के बीस मिनट के पश्चात आपकी राशि से सप्तम में गुरु के नक्षत्र में जो काम करना चाहते हैं वो सभी कार्य पूर्ण होंगे। बस एक लिस्ट तैयार करिए कि कौन-कौन से काम हैं जिन्हें आज आपको पूरा करना है। समय के साथ चलिए, समय आपका साथ देगा। धन के मामले में भी दिन बहुत बढ़िया है। कोई कदम उठाना चाहते हैं, कोई पहल करना चाहते हैं, आगे बढ़िए, भाग्य का साथ मिल रहा है, काम बनेंगे। नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन बहुत बढ़िया है। कार्यस्थल पर काम थोड़ा ज्यादा होगा लेकिन हर कार्य बेहद आसानी से होगा। और व्यापारियों की बात करें तो आज का दिन आपके लिए बेहद शुभ फल प्रदायक है। व्यापार में आगे बढ़िए, व्यापार से संबंधित कोई योजना है तो उस पर काम करिए, व्यापार में तेजी रहेगी, लाभ रहेगा, निवेश आप कर सकते हैं, कोई बड़ी डील होने वाली है। ऋण लेने के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। बैंक इत्यादि में अगर आप प्रयत्नशील हैं काम बन जाएगा। किसी से कोई बड़ा वादा मत करिए और किसी को धन उधार आज मत दीजिए। जीवन साथी का भरपूर सहयोग मिलेगा, जीवन साथी के सहयोग से आप आगे बढ़िए। और प्रेमियों के लिए बढ़िया है दिन। विद्यार्थियों के लिए देखा जाए तो समय बहुत बढ़िया दिखाई पड़ रहा है, हर तरह से आगे बढ़िए। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में कोई विशेष परेशानी आज मकर राशि के जातकों के लिए नहीं है। हनुमान चालीसा का पाठ प्रातःकाल ही कर लीजिएगा, इससे फायदा मिलेगा। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज स्काई ब्लू है। निवेश भी आप करिए। और बात कुंभ की करें तो चंद्रमा का आपकी राशि से आज देखा जाए तो आपके लिए जो स्थिति उत्पन्न कर रहे हैं ये हर प्रकार से बढ़िया है, हर तरह से बढ़िया स्थिति। कोई करीबी आपका आपके लिए हर तरह से सहयोगदायक होगा। तनाव से, समस्या से मुक्ति मिलने वाली है। परंतु आज स्वास्थ्य को लेकर के बेहद सतर्क और सावधान रहिएगा। स्वास्थ्य में परेशानी, पेट से संबंधित परेशानी दिखाई पड़ रही है। नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन बढ़िया है। कार्यस्थल पर अतिरिक्त जिम्मेवारी के लिए आपको तैयार रहना होगा, लाभ मिलेगा। नौकरी को लेकर के अगर प्रयास कर रहे थे तो आपको सफलता मिलने वाली है। आपका प्रयास शत प्रतिशत सफल होगा। नौकरी, व्यापार दोनों ही मामलों में अगर यात्रा कर रहे हैं तो यात्रा आपके लिए लाभप्रद होगी। हाँ, यात्रा में चोट चपेट की घटना घटित हो सकती है, सो जरा सावधान होकर के यात्रा करिए, चोट चपेट की घटना घटित हो सकती है। और आज जल्दबाजी में कुंभ राशि के जातक किसी भी तरह का कोई फैसला न ले। जीवन साथी के स्वास्थ्य का पूरा पूरा ख्याल रखें और प्रेमी के मूड का भी जरा आज ख्याल रखें। प्रेमी का मूड कब बदल जाए, किस बात पर वो गुस्सा हो कह नहीं सकते, तो आज प्रेमी के मूड का ख्याल रखें। विद्यार्थियों के लिए बहुत बढ़िया है समय, जरूरत पड़ने पर आपको सहयोग मिलेगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो रक्तजन्य विकार, रहने वाली है। स्वास्थ्य में थोड़ी परेशानी है, सावधान रहिएगा। आज मंदिर में दही का दान करिए। लकी अंक पांच, लकी कलर आपके लिए आज पर्पल है। निवेश आप जानकार किराए से करिए। और मीन की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके चतुर्थ में दस बजकर के बीस मिनट के पश्चात ये चंद्रमा राशि से आपके पंचम में आएंगे। सो बढ़िया है दिन। गुरु के नक्षत्र में संतान से संबंधित कोई खुशखबरी, धन लाभ से संबंधित कोई खुशखबरी, कहीं निवेश किए हुए थे तो बड़ा फायदा। भाग्य आपके साथ है। सो कार्यक्षेत्र में जो भी आपकी महत्वाकांक्षा है वो पूर्ण होने वाली है। हर संभव कोशिश करिए, हर मामले में सफलता मिलेगी। आज का दिन हर प्रकार से बढ़िया है। कार्यस्थल पर अगर देखा जाए तो वातावरण पूरी तरह से सुखद, जो साथ के लोग हैं वो आपके लिए पूरी तरह से सहयोगी होंगे और व्यापार भी आज बहुत बढ़िया चलने वाला है। व्यापार में धन लाभ होगा। साझेदारी में व्यापार करते हैं तो बड़ा फायदा मिलने वाला है। जरूरत से ज्यादा आज बोलने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि जरूरत से ज्यादा बोलेंगे तो बहुत सत्य बोल बैठेंगे। और जीवन साथी के बिना कहे जीवन साथी के दिल की बात आप समझ लेंगे, सो दाम्पत्य जीवन में मधुरता आएगी। विद्यार्थियों को अगर कोई प्रतियोगी परीक्षा में आप भाग ले रहे हैं तो जबरदस्त सफलता मिलने वाली है, सो मेहनत खूब करिए। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो आज ऊट पटांग भोजन से बचिए, मांसाहार मद्यपान से आपको बचना चाहिए। आज मंदिर में विशेष करके भगवान विष्णु का मंदिर हो तो फल का जाकर के दान करिए। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज नारंगी है। निवेश आप अवश्य करिए। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।